नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटपॉर्म बॉलबट के गलियारों में इस वक्त पॉपुलर सिंगर और रैपर हमी सिंग को लेकर खबरे सामने आ रहे हैं क्योंकि 12 साल के बाद अब रैपर और उनकी पत्नी शालिय तलवार के तलाप को दिल्ली की एक अदालत ने मंगलवार को मंजूरी देदी है जानकारी के अनुसार फामिली कोट में परमजीत सिंग ने हने सिंग और साथ उनकी पत्नी के बीच चल रहे धाली साल पुराने मुकदमे को खत्म करते हुए दोनों पक्ष्चों को तलाप की डिक्री दे दी है हनी सिंग पर उनकी पत्नी ने घरेलू हिंसा के आरोप लगाई थे शालनी का कहना था कि सिंगर और उनकी फैमिली ने उन्हें मांसिक और शारिक तोर पर प्रताइडित किया था वहीं अब 35 के समझोते पर पहुंचने के बाद आरोप वापिस ले लिए गए हैं पिछले साल सितंबर को हनी सिंग ने शालनी को एक करोड रूपे का दिमान प्राप भी सों पथा तलाप के सुनवाई में हनी सिंग के साथ मेटला ऑफिस की पात्नर इशान गुखर जी अध वहीं शादी के तीन साल बाद गौनों के अफैर की खबरे सामने आएं थी जिसके बाद हैं रियालेटी शो में ख्विला सखिया कि उनकी शालनी से शादी हो चुकी है बताते कि हैंने सिंग म्यूजिक की दुनिया का बड़ा नाम है जिन्होंने ना सिर्फ कई हिट एल्बम की हैं बलकि हिंदी सिनिमा के कई सूपर हिट फिल्मों में भी बहतरीन गाने आपने लंबी ब्रेक के बाद सिंगर और रैपर ने कलास्टार गाने के साथ धमाके दार कमबैक किया था वहीं ऐसे में काफी लोगों को ये गाना पसंद आया था और कुछ इसके बाद सिटमबर 2022 में शालनी ने दिल्ली की 30,000 कोट में केस वाइल किया था जिसमें उन्हों ने डुमेस्टिक वाइलेंस को भी मेंशन किया था खेर ये थी पूरी खबर आप भी इस पर अपने व्यूस कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर शेर कीजिगा तो आज के लि के लिए जुड़े रहें मेरे अन्यान शेका शर्मा के साथ सिर्फ और सिर्फ न्यूस निशिन पर धन्यबाद